श्री राहूल गंधी जी के परिवार ने डोकलाम युद्ध के समय चीन के राजदूत के साथ खाना ही नहीं खाया था पंडित जवालाल नहरू ने अपने समय में चीन की फौज को खाना और रसद भी पहुचाया था और ये मैं कोट कर रहा हूँ selected works of जWAYLAL नहरू series 2 volume 18 उसमें नहरू जी की 21 जून 1952 दिली प्रेस क्लब में हुई press conference का जिक्र है and i quote पत्रकार का नहरू जी सवाल है कि पंडित जी क्या भारत में चीन को चाबल की supply की है नहरू जी का उत्तर है चीन को बहुत अधिक मात्रा में चावल नहीं भेजे गए है इस्पेशल केस होने की वज़े से हमने कम मात्रा में चावल भेजा है जैसा कि आप जानते हैं दुर्गम पहाडी लाका होने की वज़े से एक मुश्किल मार गए यहां कोई भी काम आसान नहीं है आगे सुनिये लेकिन चीन की जरूरत को देखते हुए हमने थोड़ी बहुत मात्रा में चावल देने पर सहमत हुए है यहाँ चावल चीन की सेना के लिए बहुत जरूरी है और हम उन्हें जिम्दा रखने में मदद कर रहे हैं यद्यपी हम उन्हें तिबबत के बाहर भी देखना चाहते है अगेन आइम कोटिंग सेलेक्टेड वर्स आफ जवालाल नहरू सिरीज टू वाल्यूमे टीन चीन की सेना जब तिबबत में अत्याचार कर रही थी उस समय और इसकी मैं बैक्डाउन भी आपको बता देना चाहता हूँ उस समय जो चीन का नियरेश चहर था उस जमाने में आज की तरह तिबबत में जाल नहीं था सरकों का चेंगडू से लगबग बाइस सो किलोमेटर दूरी थी लासा की और भारत के तावांग से 240 किलोमेटर भारत की तरफ से सरकों की भी स्थिती अच्छी थी क्योंकि शताबदियों से व्यापार होता रहा था वहां रसत पहुचाना संबव था चीन की सेना भूकों मरने की स्थिती में थी तब इन महोदे ने जानते कितने चावल पहुचाए थे जिसको थोड़ा बहुत करें साड़े तीन हजार टन साड़े तीन हजार टन चावल बेट के और बकॉल जवालनेरू वो कह रहे हैं कि उनको जिन्दा रखने में मदद करना चाहते थे इसलिए राउल गांदी जी जब आप बोलने की कोशिश करते हैं तो याद रखियो और मैं देश की युवापीडी को पुना याद दिलाना चाहता हूँ आज भी भारत चीन की सीमा के उपर जो हमारा परा मिलिटरी फोर्स है उसका क्या नाम है इंडो तिबितन बॉर्डर पुलिस भारत तिब्बत सीमा पुलिस क्यों क्यों कि 1947 में हमारा पडोसी चीन नहीं था पडोसी तिब्बत था इसलिए आज भी उस बॉर्डर फोर्स का नाम है इंडो तिबितन बॉर्डर पुलिस तो मानेवर मैं सिर्फ बताना चाहता हूं कि ये उस जमाने में हिंदी-चीनी भाई-भाई का प्यार था और आज जो है वो इकरार है